फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, अड़सठवीं bpsc के लिए paid Telegram daily target batch start कर दिया जा चुका है। डेली टारगेट बैच में देखिए डेली टारगेट्स और रिवीजन आपको इसमें करवाए जाएंगे। टारगेट खत्म होने के बाद बिहार स्पेशल सारा पीडीएफ यहाँ पे दिया जाएगा, चाहे हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी हो या करंट अफेयर्स हो, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। अलग अलग कोचिंग संस्थान इनके जो Practice Set मार्केट में आते हैं लाइक आस्था परफेक्शन दृष्टि, तो जैसे जैसे मार्केट में इनके Practice Set आएंगे वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा। हमारे हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएंगे और साथ ही साथ सारे सब्जेक्ट के जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है आपको हमारे ग्रुप में मिल जाएगा। यानी कि हमारे ग्रुप में आने के बाद आपको और कुछ भी करने की जरूरत नहीं, आपको सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल करवा दिया जाएगा। करंट अफेयर्स का भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग व्हाट्सएप के ऊपर में आप लोग मैसेज करेंगे, पेमेंट डिटेल जान लेंगे और पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट भेजेंगे, फिर आपको ऐड कर लिया जाएगा ग्रुप के अंदर में।
Hello everybody, welcome to mission competition. मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूँ। सो, देखिए 68th bpsc के लिए अब चैनल के ऊपर रेगुलर Practice Set आने जा रहा है आज से। आज इस Crown Publication से मैं प्रथम Practice Set करवाऊंगा। बिफोर that मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अड़सठवीं bpsc रिलेटेड कंटेंट अब रेगुलरली चैनल पे आएगा तो आप लोगों को यहाँ सब कुछ मिलेगा। एंड साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि देखिए अड़सठवीं bpsc के लिए हमारे चैनल पे ऑलरेडी ग्रुप स्टार्ट हो चुका है, target daily daily target group, जो कि आपने स्टार्टिंग में इंट्रो में देख लिया है। तो I hope आप सब जो जो भी इसके लिए सजग है अड़सठवीं bpsc के लिए उसमें जुड़ जाइए, ताकि आप लोगों की तैयारी बेहतरीन हो सके। ठीक है, टोटल पंद्रह सेट इस हम लोग सेट में करेंगे। इस बुक में टोटल पंद्रह सेट है और हर रोज़ हम लोग एक सेट कंप्लीट करेंगे। आज पहला सेट आपके सामने मैं लेके हाजिर हूँ, आप लोग यहाँ विषय सूची में देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ से आता है हमारा प्रथम सेट और मैं इसको कर लेता हूँ आपके लिए जूम। ठीक है, चलिए पहला सेट का क्वेश्चन नंबर प्रथम यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः क्या था? इनका धर्म जो है प्रमुखतः देखिए प्रकृति पूजा और यज्ञ का इनका जो है ना प्रमुखतः धर्म था। ठीक है, ये लोग बेसिकली जो है पूजा अर्चना में और यज्ञ कर्मकांड में लोग बहुत बिलीव करते थे। आर्यों का जो है प्रकृति वैसी शक्तियों को पूजा ये लोग स्टार्ट कर दिए थे जिनके नियंत्रण, जो कि इनके नियंत्रण के बाहर रहती थी। बेसिकली तंत्र मंत्र में ये लोग काफ़ी ज़्यादा संलिप्त रहते थे। क्लियर। नंबर दो देखते हैं, किसे एशिया के ज्योतिपुंज के तौर पर जाना जाता है? अंग्रेजी में लाइट ऑफ एशिया, सबने पढ़ा होगा, गौतम बुद्ध हमारा, ए करेक्ट हो जाएगा। नंबर तीन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? इनमें से सही कथन की बात कर लें जो नहीं है, ध्यान दीजिएगा। श्रवणबेलगोला स्थित गोमतेश्वर की प्रतिमा जैनियों के अंतिम तीर्थंकर को दर्शाती है, ये वाला सही नहीं है। फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, Unacademy आपके लेके आया है विजय bpsc फाउंडेशन कोर्स। बाईस दिसंबर से ये स्टार्ट हो चुका है। इस कोर्स का खासियत यह है कि बिल्कुल नए पैटर्न पे bpsc में जो भी चेंजेस किए गए हैं उस नए पैटर्न के अनुसार ये सारे कोर्सेज आपको करवाए जा रहे हैं, चाहे वो पीटी में लेके चेंजेस हो या तो मेंस में लेके चेंजेस हो। पीटी में नेगेटिव मार्किंग ऐड किया गया है, आपके लिए नेगेटिव मार्किंग को यहाँ पे उस हिसाब से सब कुछ कोर्सेज और सारे एमसीक्यूज तैयार किए गए हैं। मेंस में भी जो अब आपका ऑप्शनल एमसीक्यू टाइप हो गया है उसके हिसाब से ही यहाँ पे सारे चीज़ें आपको स्ट्रेटेजी बनाई जाएंगी, समझाई जाएगी। तो अगर आप लोग सजग हैं bpsc में जगह अपनी पक्की करने के लिए, तो जरूर जरूर इस BPSC फाउंडेशन कोर्स में जुड़िए। ध्यान रखिएगा अभी ऑफर चल रहा है, 30% का आपको डिस्काउंट मिलेगा, बट उसके लिए आपको यूज़ करना होगा कोड RKG10। ये रेफरल कोड जैसे ही आप यूज़ करिएगा आपको 30% का डिस्काउंट मिलेगा और साथ ही साथ आप इंडिया के टॉप एडुकेटर्स के साथ अपने BPSC की जर्नी को स्टार्ट कर पाएंगे। श्रवणबेलगोला का जो है ये जैनियों प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है और यह वर्तमान कर्नाटक राज्य में है और यह गोमतेश्वर की प्रतिमा स्थापित यहाँ पे जो है ये गंग, गंग शासक रचमल के शासनकाल में चामुंड राय नामक मंत्री ने इसका निर्माण करवाया था और गोमतेश्वर बाहुबली प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभ देव के पुत्र माने जाते हैं। ठीक है, बाकी सारे यहाँ करेक्टली मैच्ड है, ए को छोड़ के। ठीक है, नंबर 4 देखिएगा, मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार निम्नलिखित में से किसने, किसके शासनकाल में हुआ था? ये हुआ था देखिए शिशुनाग के, डी करेक्ट हो जाएगा। 5 नंबर, अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ है? ये उल्लेख आपको मिलेगा द्वितीय मुख्य शिलालेख में, बी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। नंबर 6 देखते हैं, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में डिवाइड किया था, विभाजित किया था? इसने देखिएगा टोटल 7 श्रेणियों में भारतीय समाज को जो है ना बांटा था, ये ध्यान रखिएगा आप लोग, है ना। चलिए भाई, कौन कौन थे? तो दार्शनिक, किसान, शिकारी, पशुपालक, शिल्पी, कारीगर, योद्धा, निरीक्षक, गुप्तचर और आमात्य और सामंत। क्लियर? 7, अशोक का अपने शिलालेखों में सामान्यतः जिस नाम से उल्लेख हुआ है वह क्या है? तो इनका उल्लेख हुआ है देखिए प्रियदर्शी के नाम से, डी करेक्ट होगा। 8 देखिए, जल की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए जिस प्रथम शासक ने गिरनार क्षेत्र में एक झील का निर्माण करवाया था वो कौन था? देखिए वो शासक था चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट, गुप्त साम्राज्य जिसने हुणों को पराजित किया था वो कौन था? तो वो गुप्त साम्राज्य था जिसने हुणों को पराजित किया था स्कंदगुप्त। ठीक है, सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट, गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर क्या थी? भूमि राजस्व की दर जो है गुप्त युग में क्या थी? ध्यान रखिएगा गुप्त युग में जो भूमि राजस्व की दर की अगर हम बात कर ले भाई, तो ये भूमि राजस्व की जो दर है ये थी उपज का छठा भाग, बी करेक्ट होगा। नंबर 11 देखते हैं हम लोग, खजुराहो को मातंगेश्वर मंदिर समर्पित है। खजुराहो को मातंगेश्वर जो मंदिर समर्पित है, अगर हम इसकी बात कर लें, ये मंदिर शिव को समर्पित है। ठीक है, बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और इस मंदिर की वर्तमान में पूजा अर्चना भी होती है। लक्ष्मण मंदिर के पास यह मंदिर स्थित है। ठीक है, और यह मंदिर जो है बहुत ज़्यादा ही अलंकृत नहीं है, सिंपल सा है। ठीक है, और इसका जो गर्भगृह है बृहदाकार शिवलिंग के टाइप का बना हुआ है। ठीक है, चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। किस चोल राजा ने जल सेना प्रारंभ किया था? देखिए ये सिक्सटी सेवन BPSC में इससे रिलेटेड ना क्वेश्चन भी था, ठीक है, जिस पर काफ़ी विवाद भी उठा था।
करेक्ट जो हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, राजराज प्रथम ने, ठीक है। राजराज प्रथम जो है जल सेना भी इसने स्टार्ट अपने करवाई हुई थी। थर्टीन देखिएगा, निम्नलिखित से कौन बीजगणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से जाना जाता है? तो बीजगणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए जो विशेष रूप से जाना जाता है भास्कर है वो, सी करेक्ट हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान शासक जो खगोल शास्त्र, गणित और आयुर्वेद विज्ञान सहित अनेक विद्याओं में माहिर था, वो कौन थे? तो वो देखिए मोहम्मद बिन तुगलक था, ठीक है, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टीन देखिएगा, तबकात नासरी का लेखक कौन था? तबकात नासरी, देखिए तबकात नासरी का लेखक की बात कर ले वो था मिनहाजुस सिराज, सी एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा हो जाएगा। क्लियर। इस ये जो मिनहाजुस सिराज ने तबकात नासरी लिखा है, इस ग्रंथ में पैगंबर मोहम्मद से लेकर नसीरुद्दीन मोहम्मद तक के काल का एक्सप्लेन विवरण किया गया है। सिक्सटीन देखिएगा, सिक्सटीन में क्या है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में से एक आलम खान, बेसिकली इसके बारे में पूछा जा रहा है कौन है ये, तो ये इब्राहिम लोदी के संबंधी थे तथा वह दिल्ली के राज सिंहासन के दावेदार भी थे, इसलिए इसने बाबर को इनवाइट किया कि आइए आप इब्राहिम लोदी को हराइए और हमको राज सिंहासन दिलाइए, फिर हम आपको पैसे वैसे देंगे। बाद में वो उसको पैसा वैसा दे नहीं पाया तो खुद आत्महत्या वो कर लिया था। सेवनटीन देख लेते हैं हम लोग, सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने उपहार में दिया था? तो ये उपहार में दिया था शाहजहां को, देखिए मीर जुमला ने, सी करेक्ट हो जाएगा। वह हीरे का व्यापारी था जो कि ईरान से आया था, ठीक है। एटीन, शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? तो ये कैद थे देखिए आगरा के जेल में, बी करेक्ट हो जाएगा। ये बात है सोलह सौ पैंसठ की, तो साल भी आपको ध्यान में रखना होगा, है ना। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। नाइनटीन देखिएगा, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? जब बक्सर की लड़ाई हुई थी उस समय बंगाल का नवाब था कौन भाई, यहाँ पे ये बताना है। तो देखिए उस समय जो बंगाल का नवाब था, अगर उसकी हम बात कर ले, वो था Mir Jafar, B absolute correct हो जाएगा हमारा, ठीक है। नंबर बीस देखिएगा, नंबर बीस, दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रतिपादित अपवाह सिद्धांत यानी ड्रेनेज थ्योरी की सही परिभाषा नीचे जो स्टेटमेंट दिया हुआ है इनमें से कौन सा सही एक्सप्लेन करता है, ध्यान दीजिएगा। अगर इसके हम बात कर ले बीस का, तो बीस का जो करेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत की राष्ट्रीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पाद ब्रिटेन को निर्यात कर दिया जाता था, जिसके लिए भारत को कोई वास्तविक प्रतिफल नहीं मिलता था। बी सही हो जाएगा हमारा यहाँ पे। ट्वेंटी वन देखिएगा क्या है, दो हज़ार इक्कीस का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? माफ़ कीजिएगा उन्नीस सौ इक्कीस है, दो हज़ार इक्कीस मैंने पढ़ दिया, माफ़ी चाहूँगा। उन्नीस सौ इक्कीस का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो ये मोपला विद्रोह हुआ था केरल के अंदर में। सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ये मालाबार केरल, मालाबार जो तट है केरल में, वहीं पे ये कृषकों द्वारा ये जो है मोपला विद्रोह किया गया था, ध्यान रखिएगा इसका, है ना।
बाईस देखिए, हरिजन के प्रारंभकर्ता कौन थे? हरिजन के, तो हरिजन के प्रारंभकर्ता थे गांधी जी। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। गांधी जी का एक ये सफल लेखक, वो एक सफल राइटर भी थे और ध्यान रखिएगा कई दशकों तक वे अनेक पत्रों का इन्होंने संपादन भी किया है, जिसमें से Harijan, Indian Opinion, Young India, ये सब इंपॉर्टेंट इनकी पत्रिकाएं थी जो ये पब्लिश करते थे। तेईस देखिएगा, शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों और लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई? तो ये निर्धारित किया गया था देखिए चौदह और अठारह साल, बी करेक्ट हो जाएगा। चौबीस, स्वतंत्रता आंदोलन क्रांतिकारी का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बड़ा डकैती का स्थान था। देखिए बड़ा डकैती का स्थान की बात कर ले, ये था पूर्वी बंगाल में, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 25, नरम दल और गरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? तो इनका विभाजन हुआ था सूरत अधिवेशन, ठीक है, कब हुआ था? 1907 में हुआ था। 26, वह व्यक्ति जिसने 4 अप्रैल 1919 को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से हिंदू मुस्लिम एकता पर भाषण दिया, वह कौन था? तो वो थे देखिए स्वामी श्रद्धानंद जी। हमारा डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ये भाषण इन्होंने 1919 में दिया था। 27 देखिएगा, निम्नलिखित से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का सभापतित्व किया था? तो ये किया था वल्लभ भाई पटेल ने, डी करेक्ट होगा। ये 1931 की बात है, 1931 में है ना। तो 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता या दिल्ली समझौता को स्वीकृति प्रदान करने के लिए कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था और कराची में आयोजित किया गया था और उसके अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल जी, ठीक। चलो 28 देखते हैं हम लोग। 1935 के अधिनियम के बाद 1937 में हुए चुनाव में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडल का कार्यकाल कितना समय का था? तो ये कार्यकाल था देखिए 28 मंथ्स, 28 महीने का कार्यकाल था इन्होंने इनका, ठीक है। 29, निम्नलिखित से कौन कांग्रेस रेडियो पर भारत छोड़ो आंदोलन की अवधि में नियमित रूप से कार्यक्रम प्रसारित किया करते थे? तो ये कार्यक्रम आता था देखिए राम मनोहर लोहिया जी के द्वारा, सी करेक्ट हो जाएगा। 30 देखिएगा, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से थे? कौन था कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से? करेक्ट हमारा यहाँ हो जाएगा देखिए महात्मा गांधी, ए करेक्ट होगा। 31 देखिएगा, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम the Indian Independence Act British संसद द्वारा पारित किया गया। ये कब पारित किया गया था? देखिएगा ये पारित किया गया था जुलाई 1947 में, बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। 32 देखिएगा, 15 अगस्त 1947 को निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष की बात कर ले कौन थे? देखिएगा जे बी कृपलानी जी थे, तो बी करेक्ट होगा। 33, पुनर्जागरण संस्कृति के इटली में प्रारंभ होने का कारण क्या था? तो इसका मेन जो रीज़न था देखिए विचारों को व्यक्त करने की स्वतंत्रता, सी करेक्ट होगा, राइट।
थर्टी फोर, जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? जगत नारायण लाल को देखिए हजारीबाग जेल में ये इनको भेजा गया था। इन पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा और मदन मोहन मालवीय जी के विचारों का बहुत ज़्यादा प्रभाव था और राजेंद्र प्रसाद के कारण वे स्वतंत्रता संग्राम में ये आए भी थे। ठीक है, चलिए भाई थर्टी फाइव देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर। राष्ट्रकवि की उपाधि अपनी साहित्य कृतियों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सबल सहयोग हेतु निम्नलिखित में से किसे प्राप्त हुआ था? राष्ट्रकवि का बेसिकली टाइटल किसको प्राप्त हुआ था? ये टाइटल मिला था देखिए मैथिली शरण गुप्त जी को। ए करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सिक्स, वह दर्रा जो निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है, कौन सा है वो दर्रा? देखिएगा वो दर्रा है नाथुला। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। इसकी हाइट की अगर हम लोग बात करें नाथुला दर्रा का तो देखिए तैंतालीस सौ दस किलोमीटर इसकी हाइट है, सबसे हाईएस्ट ये दर्रा है। ठीक है, थर्टी सेवन, इन पश्चिमी वाहिनी नदियों में से कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है? तो दो पर्वत श्रेणियों के बीच जो बहने वाली है देखिए शरावती है, नर्मदा है, और यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन देखिए माही है, साबरमती है। करेक्ट हो जाएगा देखिए नर्मदा रिवर जो है ये दो पर्वत श्रेणियों के बीच से होकर बहती है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है ना, विंध्य पर्वत श्रेणी और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच से होकर ये बहती है। ठीक है, तो हमारा करेक्ट हो जाएगा बी वाला। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं बढ़ते हैं। थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सी जल प्रबंधन युक्ति भारत में लागत का अधिकतम लाभ देने वाली है? देखिए वर्षा के जल का संचयन, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ रेन वाटर, तो हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन देखिएगा, भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में मृदा अपरदन यानी सॉइल इरोजन का सम, आ, समस्या जो है काफ़ी ज़्यादा विकराल है, गंभीर है? तो ये देखिए शिवालिक पहाड़ियों की पाद क्षेत्र के अंतर्गत, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट फोर्टी, मैथन बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? ये बनाए गए हैं अगर हम बात कर ले देखिए बराकर नदी के ऊपर में, ठीक है, मैथन बेल पहाड़ी और तिलैया बांध। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की बिजली की प्रति व्यक्ति क्षमता और उत्पादन में प्रथम स्थान है? तो ये प्रथम स्थान है गुजरात का, बी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, राइट। तो भारत में प्रति व्यक्ति सर्वाधिक क्षमता और उत्पादन के संबंध में ये जो है गुजरात यहाँ ऑप्शंस में से हमारा एक नंबर पे हो जाएगा। चलिए बयालीस, नेपानगर का संबंध किस उद्योग से, उद्योग से है? तो इसका संबंध जो है देखिएगा अखबारी कागज के प्रोडक्शन से इसका संबंध है और इसलिए फेमस भी है। फोर्टी थ्री, कभी-कभी समाचारों में event horizon, singularity, string theory और स्टैंडर्ड मॉडल जैसे शब्द का संदर्भ में ये आता रहता है, तो ये है क्या? देखिए, ब्रह्मांड का प्रक्षेपण और बोध से रिलेटेड ये शब्द जो है रिलेटेड है। 44, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले सेल के छोटे टुकड़ों के समूह को क्या कहा जाता है? इसको हम लोग कहते हैं क्षुद्रग्रह। डी करेक्ट हो जाएगा। 45, पंजशीर घाटी अवस्थित है। देखिए पंजशीर घाटी ये कहाँ पे है? अफगानिस्तान में है पंजशीर घाटी, राइट। तो सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा 46, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह द्वारा सर्वाधिक लाभान्वित होने वाला देश कौन सा है? सबसे ज़्यादा फायदा मिलता है किसको? नॉर्वे को। सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा 47, गुलाबी क्रांति यानी पिंक रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? पिंक रेवोल्यूशन का संबंध है झींगा उत्पादन से। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। 48 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें सही कथन की बात कर लें। अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है, ये वाला स्टेटमेंट सही नहीं है, बाकी सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणें वर्ष, वर्ष भर जो है लंबवत चमकती रहती है, जिस कारण यहाँ वर्षा भर तापमान ऊंचा बना रहता है, लेकिन अधिकतम तापमान विषुवत रेखा क्षेत्र पर ना होकर कर्क रेखा और मकर रेखा के पास होता है, ध्यान रखिएगा इसका, ठीक है। 49 देखते हैं हम लोग, वर्ष 2021 में आया ताउते तूफान का नामकरण किस देश ने किया था? देखिए इसका नामकरण की बात कर लें, म्यांमार ने करा था। ए करेक्ट होगा। 50 नंबर। यहाँ से कुछ मैथमेटिक्स से क्वेश्चन सवाल होते हैं, मैं आपको आंसर बताऊंगा, आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिएगा और जरूर जरूर खुद से सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। एक थैली में 5 पैसे, 10 पैसे, पा-, 25 पैसे के सिक्के three is to two is to one के अनुपात में है। यदि कुल मिलाकर 60 रुपये है तो उनमें 5 पैसे की कितने सिक्के हैं? तो 5 पैसे और सिक्कों की संख्या की बात कर लें, 300 हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 51 नंबर प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब यहाँ पर ट्रायंगल ए बी सी, फिर triangle P Q R, A B is equal to ten centimetre, B C is equal to four centimetre और P Q is equal to six centimetre, तो क्यू आर बी सी का कितना प्रतिशत है? करेक्ट इसका हो जाएगा 60%। 63, एक पाइप 20 मिनट में एक टंकी को भर सकती है, जबकि एक रिसाव द्वारा पूर्ण टंकी को 28 मिनट में खाली किया जा सकता है। यदि दोनों एक साथ खोल दिए जाते हैं तो टंकी को भरने में लगने वाला समय, देखिए इसको भरने में लगने वाला जो समय है वो 70 मिनट हो जाएगा, ठीक है।
चौवन देखते हैं, एक कक्षा में 10 छात्रों की औसत लंबाई 78 सेंटीमीटर है। यदि चार अतिरिक्त छात्रों की लंबाई को मिला लिया जाए तो औसत लंबाई बढ़कर 80 हो जाएगी। नए छात्रों का लंबाई का योग ज्ञात कीजिए। तो इसका लंबाई का योग की बात कर ले, देखिए 340 सेंटीमीटर हो जाएगा। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा हमारा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नंबर 55 क्या है, 10 परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट सतत छूट किस एकल छूट के बराबर होगी? तो ये बराबर होगी, बात कर लेते हैं 46 परसेंट के। 56 देखते हैं हम लोग। अमित ने साहूकार से 8000 रुपये का उधार साधारण ब्याज पर उतने ही वर्ष के लिए उधार लिया जितने ब्याज की दर है। यदि उसने ऋण अवधि के अंत में ब्याज के रूप में 2000 रुपये का भुगतान किया तो ब्याज दर क्या थी? ब्याज दर 5 परसेंट हो जाएगा। 57 एम का मान क्या है जिसके लिए 5m divided five to the power minus three is equal to five to the power five है? करेक्ट इसका हो जाएगा टू। डेफिनेटली इसको आप लोग सॉल्व करिएगा, ठीक है। 15 मीटर लंबे पोल की छाया मीटर फाइव रूट थ्री होने पर सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात करना है, 30 डिग्री हो जाएगा। 59 60 लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात टू इस टू वन है। दूध और पानी के अनुपात को वन इस टू टू में बदलने के लिए किस मात्रा में पानी मिलाया जाना चाहिए? देखिएगा 60 लीटर पानी इसमें मिलाया जाना चाहिए। अब यहाँ से हमारा स्टार्ट हो जाता है जी के जी एस अगेन, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित से कौन सा सुमेलित नहीं है? इनमें सुमेलित नहीं की बात कर ले गाइस, तो प्रकाश वर्ष समय मापन की इकाई गड़बड़ है, ये दूरी मापन की इकाई है प्रकाश वर्ष, है ना। प्रकाश वर्ष के द्वारा समय का मापन नहीं किया जाता है, दूरी का माप किया जाता है। चलिए 61 देखते हैं, निम्नलिखित से कौन सुमेलित यहाँ नहीं है? इनमें से नहीं सुमेलित की बात कर ले, देखिएगा सिस्मोमीटर पृष्ठतल की वक्रता ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। सिस्मोमीटर से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, सिस्मोग्राफ या सिस्मोमीटर जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, बाकी सारे मैच्ड हैं। अब देखिएगा यहाँ पे एक चिकना आनत तल क्षैतिज के साथ जीरो डिग्री कोण पर आनत है, जैसा कि दी गई आकृति में दिखाई गया है। एक पिंड विराम अवस्था में प्रणम पर आनत पृष्ठ पर नीचे की ओर फिसलता है। धस स्थल तक पिंड को पहुंचने में लगा समय, काफ़ी टफ क्वेश्चन है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 62 का, ध्यान दीजिएगा 62 का करेक्ट जो हमारा आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, one by sine sine theta root two h by g. अच्छा वो मैंने जीरो डिग्री बोल दिया, वो थीटा है, ओके माफ़ी चाहूँगा मैं, जीरो डिग्री मैंने उसको बार बार बोला है, वो थीटा है, ओके। चलिए 63, प्रकाश तरंग के वायु से कांच में जाने पर जो चर यानी वेरिएबल्स प्रभावित होते हैं वो कौन से हैं? वो वेरिएबल्स हो जाएंगे तरंग दैर्ध्य और वेग, ठीक है ना। जब भी प्रकाश तरंग के वायु से कांच में ये गमन करेगा तो तरंग दैर्ध्य और वेग प्रभावित होगा। 64 देखते हैं, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों के अलग करने का क्या तरीका है? रंगों को अलग करने का, देखिए उन रंगों को अलग अलग करने का जो तरीका है वो ये है कि उनको एक प्रिज्म से गुजारने पे उनके सारे रंग जो है आपस में डिवाइड हो जाएंगे, अलग अलग हमें दिखेंगे। 65 देखते हैं, मनुष्य की आंखों में किसी वस्तु का प्रतिबिंब जिस भाग पर बनता है वह कौन सा भाग है? वो भाग है देखिए दृष्टिपटल, ठीक है ना। मनुष्य की आंखों में जो वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो दृष्टिपटल यानी कि रेटिना में बनता है। अंग्रेजी में इसको क्या बोलते हैं? रेटिना। आंखों के पिछले पर्दों को रेटिना कहते हैं। इसमें कुछ कोशिकाएं मौजूद होती हैं जिसकी मदद से यहाँ प्रकाश पहुँचता है और उसी प्रकाश को, उसी प्रकाश के कारण हम वस्तु को देखने में सक्षम हो पाते हैं, ठीक है। 66 देखते हैं हम लोग, मेज विद्युत प्रदाय में फ्यूज का प्रयोग एक सुरक्षा व्यक्ति के रूप में, सुरक्षा युक्ति के रूप में होता है। फ्यूज के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? इसका गलनांक निम्न होना आवश्यक होता है, ये यहाँ पे कंपलसरी है, तो सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ये वाला स्टेटमेंट सही है। 67 यदि किसी के डोमेन नेम के आखिरी में ईडू डॉस यूएस है तो यह है, ध्यान दीजिएगा हमेशा, यह हो जाएगा एक यूएसए अमेरिका में एक शैक्षणिक संस्थान। ओके, चलिए नेक्स्ट है 68, नैनो प्लग संबंधित है किससे? नैनो प्लग रिलेटेड है एक छोटे सुनने के यंत्र से, बी करेक्ट हो जाएगा। 69 एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किस में मिलता है? तो एक ही प्रकार का जो परमाणु है ये देखिए प्राकृत तत्व के अंदर मिलेगा, तो सी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। 70 प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक रूप से या रासायनिक नाम क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम हो जाएगा देखिए कैल्शियम सल्फेट, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कठोर जल युक्त उपयुक्त नहीं है, देखिए कठोर जल जो है ये उपयुक्त नहीं है पीने के लिए या साबुन के कपड़े धोने के लिए, बॉयलर में प्रयोग के लिए, फसल की सिंचाई के लिए, देखिए ई हो जाएगा, किसी के लिए भी उपयुक्त नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, कठोर जल सामान्यतः उपयोग नहीं किया जाता है। जल में हाइड्रोजन कार्बोनेट, क्लोराइड और सल्फेट के रूप में कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण तथा आयरन के लवण जल को कठोर बनाते हैं। यह पीने के लिए उपयुक्त नहीं है, साबुन के लिए झाग इससे नहीं बनेगा इसलिए ये भी उपयुक्त नहीं है, और धुलाई में भी ये यूज़ हो नहीं सकता है। बॉयलर्स के लिए उपयुक्त ये नहीं है क्योंकि पपड़ी के रूप में लवण इसके जम जाएंगे बॉयलर्स में, और सिंचाई के लिए भी यह उपयुक्त नहीं है क्योंकि यहाँ उत्तक यानी जाइलम का इससे क्षति पहुँचेगा, ठीक है। तो हमारा ई हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं। बहत्तर, विरंजक चूर्ण के रूप में कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन की बात करें तो जल में अधिक विलय होता है, ये वाला स्टेटमेंट गड़बड़ है, ये जल में अधिक विलय नहीं होता है।
निम्नलिखित पदार्थों में, निम्नलिखित पदार्थों को उनके पहली बार प्रयोगशाला के संश्लेषण के कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो 73 का हम लोग देखते हैं करेक्ट आंसर। देखिए 73 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, ब्लैक गोल्ड, सॉरी केवलावर पहले हो जाएगा, फिर हमारा हो जाएगा फुलरीन, फिर हमारा हो जाएगा ग्राफीन और फिर ब्लैक गोल्ड, ठीक है। तो पहली बार प्रयोगशाला में संश्लेषण के कालक्रम अनुसार यहाँ मैंने व्यवस्थित कर दिया है, तो बी हमारा यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। चौहत्तर देखिए, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है यहाँ, ठीक है। तो यहाँ सूची एक को सूची दो से हम लोग करते हैं मिलान। चलिए ओके, चलिए सबसे पहले हो जाएगा लैक्टिक एसिड, ये किससे रिलेटेड हो जाएगा, दूध से रिलेटेड हो जाएगा। एसिटिक एसिड ये हो जाएगा सिरका से रिलेटेड हो जाएगा। उसके बाद सिट्रिक एसिड नींबू से हो जाएगा। ब्यूट्रिक एसिड दुर्गंध युक्त मक्खन से हो जाएगा। करेक्ट जो इसका मैच बन जाएगा हमारा, देखिए यहाँ पे डी वाला जो है मैच परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। पचहत्तर, सेवेंटी फाइव, ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का माप करता है, देखिए पेट्रोल के, ठीक है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 76 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, इनमें से सही सुमेलित नहीं है क्या, तो पाश्चुर, पाश्चा, पाश्चुरीकरण चाय गड़बड़ है, दूध के लिए जो है ना पाश्चुरीकरण होता है, ठीक है, तो हमारा डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 78 हम लोग देखते हैं, 76, 77 देखते हैं, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन कौन सा होता है। देखिए इनमें जो सक्रिय रसायन की बात कर ले कौन सा होता है, सक्रिय रसायन इनमें होता है भाई देखिए एल्थ्रीन, ठीक है, तो हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। 78 देखते हैं हम लोग, अब तक निम्नलिखित रसायनों में से कौन सा कृत्रिम बादल बनाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो कृत्रिम बादल बनाने के लिए जो है अगर हम लोग बात कर ले कौन यूज़ होता है, तो सिल्वर आयोडाइड, डी करेक्ट होगा। 79 डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्रकृति वर्णवाद निम्नलिखित में से किस पर आधारित है। देखिए प्राकृतिक वर्णवाद जो है रिलेटेड है ओवर प्रोडक्शन से, struggle for existence and variations के लिए और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ठीक है, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। 80 देखते हैं, अफीम प्राप्त किया जाता है, देखिए ओपियम ये कहाँ से प्राप्त किया जाता है, इसकी प्राप्ति होती है बिना पके फलों के लैक्टिस से, तो सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। इक्यासी, मनुष्य की खोपड़ी में कुल अस्थियां होती हैं कितनी, तो मनुष्य की खोपड़ी में जो कुल अस्थियों की संख्या होती है 28 होती है, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलिए भाई नंबर 82, लार निम्नलिखित में से किसके पाचन में सहयोग करती है। देखिए लार जो है वो हेल्प करता है स्टार्च के पाचन में, ये करेक्ट होगा।
83 विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? तो विटामिन ई का जो मेन सोर्स है वो हो जाएगा गेहूं अंकुर का तेल, तो बेसिकली ये हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है 84 यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होता है, तो ये जो ऊर्जा जमा होता है ये ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर होता है, डी करेक्ट होगा। 85 सिलिकोसिस एक है, देखिए सिलिकोसिस की बात कर ली क्या है, सिलिकोसिस जो है ध्यान रखिएगा ये फेफड़े संबंधित बीमारी है सिलिकोसिस, सी करेक्ट होगा, ठीक है। 86 मैड काउ रोग का कारक है, देखिए मैड काउ रोग जो है ये क्यों होता है, ये होता है देखिए प्रोयंस के वजह से, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। प्रॉन्स जो है ये मैड काउ रोग उनके वजह से होता है। 87 बायोडीजल बनाने के बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है, ठीक है, तो ये जो है यूज़ किया जाता है रतनजोत का, डी करेक्ट हो जाएगा, राइट। नंबर 88 देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी थी? तो संघीय शासन की व्यवस्था अगर भारत में हम बात कर ले किसने दिया था, तो ये दिया था भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। 89 बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था, इनका निर्वाचन हुआ था मुंबई प्रेसिडेंसी से, बी करेक्ट हो जाएगा। 90 देखिएगा, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया था? तो नौवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के कार्यकाल के अंदर में, कब? 1951 के द्वारा इसको पुनर्स्थापित किया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके आधार पर अवैध घोष माफ़ कीजिएगा, इसमें भूमि अधिग्रहण के अधिनियम है, आ, को ऐड किया गया था, जिसके आधार पर अवैध घोषित इसको नहीं किया जा सकता था, ठीक है, और मौलिक अधिकारों का हनन करने का भी इसका राइट खत्म कर दिया गया था। 91 भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? तो ये प्रतिबिंबित होता है उद्देशिका में, ठीक है। 92 एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? देखिएगा, मामूली साधारण बहुमत इनको चाहिए, ए करेक्ट हो जाएगा। 93 व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस रीट को जारी कर सकता है? ये रीट जारी कर सकते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। 94 निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? इनमें से मौलिक कर्तव्य है हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्धि विरासत को संरक्षित करना, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 95 देखते हैं हम लोग क्या है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका डैश के अधीन रहकर कार्य करती है। तो कार्यपालिका जो है ध्यान रखें हमेशा, अगर हम बात करें कार्यपालिका किसके अधीन रह के, तो विधायिका के अधीन रह के कार्य कर सकती है। 96 लोकसभा अध्यक्ष को किस उसके कार्यकाल की समाप्ति के पहले पद से हटाया जा सकता है। कैसे? तो यदि लोकसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित कर दे तब बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए 97, व्यय का अनुमान किस रूप में भारतीय संसद के समक्ष रखा जाता है? ये रखा जाता है अनुदान का अनुरोध के रूप में। डी करेक्ट होगा। 98, संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनरावलोकन हेतु अधिकृत करता है? कौन करता है ये अधिकृत? ध्यान दीजिएगा, ये अधिकृत करेगा अनुच्छेद 137, ए करेक्ट हो जाएगा। 99, विधान परिषद किस साधारण विधेयक को निम्नलिखित में से किस अवधि तक रोक सकती है? ये रोक सकते हैं देखिए केवल 4 महीने के लिए। बी करेक्ट हो जाएगा। 100 देखिएगा, सरकारिया आयोग गठित हुआ तथा समीक्षा करने के लिए, तो देखिए सरकारिया आयोग की अगर हम बात कर ले, ये गठित हुआ था कब? तो ये गठित हुआ था देखिए संघ और राज्यों के मध्य संबंधों के लिए। डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 101, न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय किया गया है। तो देखिए ये किया गया है संसद के द्वारा। ठीक है। 102, वह कॉलेज का विद्यार्थी अपने नगर की नगर परिषद यानी म्युनिसिपल काउंसिल में चुने जाने का इच्छुक है, उसके नामांकन की वैधता अन्य शर्तों के साथ साथ इस महत्वपूर्ण शर्त पर निर्भर होगी कि, देखिएगा वो इस पर निर्भर होगी कि उसका नाम मतदाता सूची में सम्मिलित हो, तो सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। 103, ब्राइट स्टार अभ्यास यानी एक्सरसाइज ब्राइट स्टार किस देश में आयोजित एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है? ये हुआ है देखिए मिस्र में अभ्यास हुआ है। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ब्राइट स्टार जो है एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है जो कि मिस्र में हर 2 साल पे आयोजन इसका होता है। इस वर्ष के अभ्यास में अमेरिका सहित 21 देशों ने भागीदार, इसमें भागीदारी ली है और इस तरह का ये पहला अभ्यास 1980 में मिस्र और इसराइल के बीच हुआ था। 104, अगर किसी देश का भुगतान संतुलन विपरीत हो गया हो तो उसे किस संस्था से मदद लेनी पड़ेगी? वो मदद लेगा देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ से। ठीक है। 105, निम्नलिखित से कौन सा शब्द मौद्रिक नीति के बनाने में प्रयोग नहीं किया जाता है? मौद्रिक नीति को बनाने में जो यूज़ नहीं होता है ब्लू चिप, ये वर्ड मौद्रिक नीति को बनाने में यूज़ नहीं होता है। देश की मौद्रिक नीति बनाने समय ब्लू चिप का काम नहीं है। ब्लू चिप उस कंपनी को कहा जाता है जो कि हमेशा अच्छा रिटर्न देती है। ठीक है। 106, देश में वित्तीय आपातकाल की घोषणा कौन कर सकता है? ये केवल और केवल हमारे राष्ट्रपति साहब करेंगे मंत्रिमंडल के अनुशंसा पे।
आगे बढ़ते हैं हम लोग 107, भारत में मोटर वाहनों के दायरों और ट्यूबों के लिए अनिवार्य मानक चिन्ह निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिएगा ये जो है मानक चिन्ह है इको मार्क, डी करेक्ट होगा। 108, प्रवासी भारतीय दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये देखिए कब मनाया जाता है, तो प्रवासी भारतीय दिवस, माफ़ कीजिएगा 107 का जो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा भारतीय मानक ब्यूरो यानी बीआईएस हो जाएगा, ठीक है, बीआईएस हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो मोटर वाहन दायरों और ट्यूबों के लिए अनिवार्य जो मानक चिन्ह है ये बीआईएस जारी करता है यानी भारत मानक ब्यूरो। और 108 का करेक्ट आंसर हो जाएगा 9 जनवरी, राइट। चलिए 109 देखते हैं हम लोग। केंद्रीय मंत्रिमंडल अगस्त 2022 में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी को किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी इन्होंने दी है? इन्होंने मंजूरी दी है देखिए वर्ष 2024 तक के लिए। 110, किस कंपनी ने दूसरी पीढ़ी यानी 2G का इथेनॉल प्लांट विकसित किया है जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया है? तो इसका हाल ही में जो उद्घाटन किया गया है आरआईएल के द्वारा किया गया है, तो ए हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। किस भारतीय सशस्त्र बल ने हिम ड्रोनेथॉन कार्यक्रम शुरू किया है? तो हिम ड्रोनेथॉन कार्यक्रम किसने स्टार्ट किया है? ये स्टार्ट किया देखिए भारतीय सेना ने, डी करेक्ट हो जाएगा। तो भारतीय सेना ने ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के सहयोग से हिम ड्रोनेथॉन कार्यक्रम शुरू किया। ये कार्यक्रम उद्योग, एकेडमिक, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और ड्रोन उत्पादन निर्माताओं सहित सभी हितधारकों को ये जोड़ने का काम करेगा। 112, हाल ही में खबरों में रहा डोनी पोलो एयरपोर्ट किस राज्य में स्थित है? काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में रहा था, देखिए अरुणाचल प्रदेश में यह है, डी करेक्ट हो जाएगा। 113, बिहार का कौन सा जनपद झारखंड के अंतर्राज्यीय सीमा नहीं बनाता है? बक्सर नहीं बनाएगा, गया, नवादा, जमुई टच करेगा। ओके। 114, पीएम श्री योजना जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है किस क्षेत्र से यह संबंधित है? यह संबंधित है देखिए एजुकेशन के क्षेत्र से यानी शिक्षा के क्षेत्र से, बी करेक्ट हो जाएगा, राइट। 115 हम लोग देखते हैं। देखिएगा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी ने कचरा प्रबंधन नियमों का उल्लंघन करने के लिए किस राज्य सरकार पर 3500 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो ये जुर्माना लगा है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के ऊपर में, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बंगाल सरकार के पास ट्रिब्यूनल द्वारा समीक्षा करने या सुप्रीम कोर्ट जाने का विकल्प है, वो अपील कर सकती है। 116, नौसेना के नए ध्वज में किस आकृति के अंदर राष्ट्रीय प्रतीक है? तो ये है देखिए नीला अष्टकोणीय आकार के अंदर जो है राष्ट्रीय प्रतीक को डाला गया है। 117, हाल ही में खबरों में रहा मून लाइटिंग किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये संबंधित है स्पेस से, डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए भारतीय आईटी कंपनी विप्रो ने 300 कर्मचारियों की सेवाओं को समाप्त कर दिया है जो कंपनी के प्रति प्रतिस्पर्धियों के लिए काम कर रहे थे। इस प्रकार एक साथ दो कंपनियों में काम करने को मून लाइटिंग कहा जाता है। कंपनियों को चिंता है कि इस प्रथा से हितों का टकराव, डेटा उल्लंघन और कंपनियों के बौद्धिक संपदा परिसंपत्तियों का गलत यूज होगा। ठीक है, तो हमारा 117 का जो है डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, 118 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो ये पहले भारतीय हैं बजरंग पूनिया। ए एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 119 देखते हैं, कन्वर्जेंस पोर्टल संयुक्त रूप से किन दो मंत्रालयों द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये पोर्टल लॉन्च किया गया है कृषि मंत्रालय और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के द्वारा। ए करेक्ट होगा। 120 पर्यावरण मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किस राज्य में किया जाएगा? तो इसका उद्घाटन होगा देखिए गुजरात के अंदर में। डी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 121 किस संस्था ने दक्ष नाम से एक नया एक नई सुपटेक पहल शुरू की है? तो ये पहल शुरू की है इन्होंने देखिए आरबीआई ने, राइट। तो हमारा बी करेक्ट होगा। 122 कूनो राष्ट्रीय उद्यान जहां चीतों को लाया गया था किस राज्य में स्थित है? तो ये कूनो नेशनल पार्क जो है देखिए एमपी के अंदर में है। बी करेक्ट हो जाएगा। 123 ऑनलाइन जुए का निषेध और ऑनलाइन गेम का नियमन अध्यादेश 2022 किस राज्य में लागू किया गया है? ये लागू किया गया है देखिए तमिलनाडु के अंदर में। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है स्टेफर्ड नून का संबंध किससे है? स्टेफर्ड नून, इसका संबंध है देखिए परमाणु युद्ध अभ्यास से। तो बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा रूस के साथ बढ़ते तनाव के बीच उत्तरी अटलांटिक संगठन नाटो के सदस्य स्टेफर्ड नून नामक एक परमाणु अभ्यास करेंगे और स्टेफर्ड नून अभ्यास प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाएगा। यह एक साप्ताहिक से यह एक सप्ताह से अधिक समय तक चलने वाला अभ्यास होगा और इसमें परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम लड़ाकू विमानों की भागीदारी शामिल होगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा स्टेफर्ड नून, ये नाम याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है। 125 हाल ही में सॉरी हर साल विश्व विकास सूचना दिवस वर्ल्ड डेवलपमेंट इंफॉर्मेशन डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है हर साल 24 अक्टूबर को। नेक्स्ट, भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? इसका उद्घाटन हुआ है मुंबई के अंदर में। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 127 नई पीढ़ी की मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का नाम क्या है जिसका हाल ही में परीक्षण किया गया है? तो इसका हाल ही में जो परीक्षण हुआ है अग्नि प्राइम का हाल ही में परीक्षण हुआ है, तो डी करेक्ट होगा। 128 किस संस्था ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021 और 22 जीता है? तो ये जीता है किसने? देखिए आईआईटी मद्रास ने। बी एब्सोल्यूट करेक्ट होगा। 119 देखते हैं, भारत के पहले निजी तौर पर विकसित रॉकेट का नाम क्या है? तो ये रॉकेट का नाम अगर हम बात कर ले क्या है, तो विक्रम एस, ए करेक्ट होगा। 130, दुनिया का सबसे पहला पोलिंग बूथ ताशीगंग किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग बूथ ये है हिमाचल प्रदेश में। डी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 131, आधार नियमों में संशोधन के अनुसार सहायक दस्तावेज को कितने वर्ष में एक बार अपडेट करने की आवश्यकता है? तो ध्यान दीजिएगा, ये 10 वर्षों में एक बार जो है आधार नियमों के संशोधन के हिसाब से अपने डाटा को अपडेट करने की आवश्यकता है। 132, किस भारतीय राज्य ने 10 नवंबर 2022 को बाजरा दिवस के रूप में मनाया है? तो बाजरा दिवस के रूप में मनाया है उड़ीसा ने। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलिए 133 देखते हैं। 29 अगस्त 2022 को बिहार के किस खिलाड़ी को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड सम्मानित किया गया है? ये सम्मान मिला है देखिए ज्योति कुमारी को। बी करेक्ट हो जाएगा। तेखड़ा प्रखंड की हैं ये बरौनी निवासी ज्योति कुमारी, ध्यान रखिएगा। तो इनका जो है ये फुटबॉल चैंपियन के लिए इनका ऑल इंडिया फुटबॉल चैंपियन के लिए इनका चयन किया गया था और मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन पर इनको ये पुरस्कार दिया गया। 134, विश्व जल दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 22 मार्च को। डी करेक्ट हो जाएगा। 135 देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस यानी international day for biological diversity निम्नलिखित से किस दिन मनाया जाता है? ओके, तो ये हर साल ध्यान रखिएगा कब मनाया जाता है, 22 मई को। सी करेक्ट हो जाएगा हमारा, राइट। 136, पुस्तक द इकाबॉग की लेखिका कौन है? द इकाबॉग, द इकाबॉग की लेखिका की बात कर लें, ये है जेके रॉलिंग। सी करेक्ट होगा। 37, मुजफ्फरपुर बमकांड में किस क्रांतिकारी को 1908 में अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी दी गई थी? तो फांसी किसको दी गई थी? तो दिया गया था देखिए खुदीराम बोस जी को। बी करेक्ट होगा। 38 देखिए, कौन सी क्षेत्रीय भाषा बिहार में सर्वाधिक बोली जाती है? तो सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली जो क्षेत्रीय भाषा है वो है मैथिली। डी करेक्ट होगा। 39, लास्कर डेबिकी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? यह संबंधित है विज्ञान के क्षेत्र से। लास्कर डीबीके अवार्ड, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है। राष्ट्रीय गणित दिवस यानी कि नेशनल मैथमेटिक्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? यह हर साल मनाया जाता है 22 दिसंबर के दिन। 141, बिहार में कितने प्रतिशत श्रम शक्ति अपनी जीविका के लिए कृषि और कृषि और कृषि सहवर्ती कार्यों पर निर्भर है?
देखिए 74% लोग इस पर निर्भर हैं, सी करेक्ट होगा। 142, बिहार के कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे नहीं बसा है? कौन नहीं बसा है भैया? तो देखिए गया जो है इसमें नहीं हो जाएगा, भागलपुर, पटना, मुंगेर होगा। 143, गोगाबिल झील बिहार के किस जिले में स्थित है? गोगाबिल झील जो है देखिए कटिहार जिले में है बिहार में, बी करेक्ट हो जाएगा, है ना। गोगाबिल झील को एक ओर गंगा नदी तो दूसरी ओर महानदी से ये घिरा सैकड़ों प्रवासी पक्षियों का ये आश्रय स्थल है। चलिए भाई 144 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जलकुंड राजगीर में स्थित नहीं है? राजगीर में ध्यान दीजिएगा सप्तधारा तथा सूर्यकुंड राजगीर में स्थित है, है ना। सप्तधारा और सूर्यकुंड ये राजगीर में स्थित है। इसके अलावा ब्रह्मकुंड भी है, गोमुख कुंड है, नानकुंड है, ध्यान रखिएगा। तो हमारा ई वाला एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, है ना। अब बात करते हैं अग्निकुंड गया में है, ठीक है, और रामेश्वर कुंड मुंगेर में है। ओके, 145, डॉक्टर अंबेडकर का समाधि स्थल का नाम क्या है? तो इनके समाधि स्थल का नाम है चैत्य भूमि, बी करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं 146, निम्नलिखित में से कौन ताजमहल को पीला करने के लिए उत्तरदायी है? तो ताजमहल को पीला करने के लिए जो उत्तरदायी है देखिए वो है सल्फर डाइऑक्साइड, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये हवा में जो है धूल कणों के साथ रहता है और ये काफ़ी ज़्यादा क्षति पहुंचा रहा है ताजमहल को। 147 देखिएगा, बिहार में ग्रैंड ट्रंक रोड को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है राष्ट्रीय राजमार्ग 2 के नाम से, बी करेक्ट होगा। 148, बिहार में खुदीराम सॉरी बिहार में खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना कब की गई? इसकी स्थापना हुई थी ईयर 1891 में, है ना। तो ईयर 1891 में इसकी स्थापना किया गया था और यह पुस्तकालय पटना के अशोक राजपथ पर स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग 149, IITF R2 एशियाई कप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी कौन है? तो ये खिलाड़ी हो जाएंगे देखिए मनिका बत्रा, बी करेक्ट होगा। हमारा आज का आखिरी सवाल 150, 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी GPAI पर ग्लोबल पार्टन पार्टनरशिप का अध्यक्ष कौन सा देश है? तो ये अध्यक्ष का सॉरी ये जो देश ग्लोबल पार्टनरशिप अध्यक्ष कौन सा देश है? तो वो है इंडिया। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा Crown Publication के बुक्स Practice Set नंबर 1 68वीं BPSC के लिए। कमेंट करके अपने स्कोर को जरूर से जरूर अपडेट करिए, शेयर करिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को भी लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। Till then take care, bye bye, God bless you all.